हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, हम एक सीरीज़ लेके आए हैं जिसमें हम सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक की 15 साल से 33 साल तक सर्विस जो है उसके आधार पर उतनी कितनी पेंशन बनती है OROP2 में, वो पूरी टेबल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए, पार्ट वन में हमने सिपाही और नायक, पार्ट टू में हवलदार और नायब सूबेदार, और आज पार्ट थ्री में हम सूबेदार और सूबेदार मेजर की पेंशन देखेंगे कि कितनी उनकी बनती है क्वालिफाइंग सर्विस के आधार पर। तो देखिए, जो हमने आज की टेबल ली है उसमें सबसे पहले हम सूबेदार रैंक के बारे में बात करेंगे, जो यहाँ पर तेईस साल से शुरू करके यहाँ पर थर्टी थ्री ईयर्स तक के लिए लिया है। थर्टी थ्री ईयर्स इसीलिए क्योंकि जो O R O P two table है उसमें थर्टी थ्री प्लस ईयर्स तक का ही कॉलम दिया गया है, उसके बाद ब्लैंक रखा गया है, कोई ऑप्शन उसमें नहीं दिया गया है। इसके रिगार्डिंग सी जी डी ए से जो बात हुई है तो उन्होंने बोला हाँ ये पॉइंट हमने ऑलरेडी भेज दिया है। तो देखिए, आज जो हम बात करने वाले हैं यही हमारा मेन। देखिए, अभी जो हम पेंशन ड्रॉ कर रहे हैं वो हम पेंशन ड्रॉ कर रहे हैं ये वाली जो टेबल में आप देख सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भी चेक कर सकते हैं, अपनी क्वालिफाइंग सर्विस के आधार पर चेक कर सकते हैं कि पहले कितनी थी और अब कितनी है और आपकी में कितना डिफरेंस हुआ है। देखिए, ये जो प्री 2016 है उनका कुछ और हो सकता है, अगर उससे पहले के रिटायरीज हैं उनका कुछ और हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि सबका ओल्ड पेंशन सेम हो, क्योंकि डिपेंड करता है कि यहाँ पर कब रिटायर हुए हैं उसके आधार पर भी पहला जो फिक्सेशन हुआ था वो किस आधार पर हुआ था। तो देखिए, जो न्यू पेंशन है अगर आप देखेंगे तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बनती है कि न्यू पेंशन। तो देखिए, अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो साढ़े सत्ताईस साल तक जो है वो सेम अट्ठाईस हज़ार पचास रुपये फिक्स की गई है। अगर हम बात करें अट्ठाईस साल में तो देखिए अट्ठाईस साल में उनतीस सात सौ, साढ़े अट्ठाईस में भी उनतीस सात सौ और उनतीस साल में भी देखेंगे हम तो यहाँ पर जो पेंशन फिक्स की गई है साढ़े उनतीस साल तक उनतीस हज़ार सात सौ रुपये फिक्स की गई है। लेकिन अगर आप तीस साल यहाँ पर थर्टी ईयर्स के सूबेदार साहब हैं तो देखिए आपकी जो पेंशन फिक्स की गई है वो इकतीस हज़ार रुपये की गई है। अगर O R O P one के आधार पर देखें तो ये बत्तीस हज़ार छः सौ तेरह थी, लेकिन मेरे पास कुछ ऐसे कमेंट्स भी आए हैं जिनकी पहले छब्बीस हज़ार चार सौ की थी, काफ़ी पहले रिटायर हुए थे वो, लेकिन अभी जो है उनकी जो इकतीस हज़ार हो गई है और ये पी पी ओ मैंने देखा भी है। उसके बाद हम बात करेंगे देखिए साढ़े इकतीस तो इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस, इकतीस में भी इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस, लेकिन वहीं आपकी अगर देखिए साढ़े इकतीस साल नौकरी हुई है तो इकतीस हज़ार सात सौ पच्चीस और बत्तीस या बत्तीस से ज़्यादा अगर आपकी सर्विस है तो आप सूबेदार रैंक के हैं तो देखिए तैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो देखिए इस कंडीशन में किसी भी कंडीशन में यहाँ पर कोई भी एरियर नहीं बन रहा है, जैसा आप सभी को पता है। अब देखते हैं नेक्स्ट टेबल सूबेदार मेजर रैंक के लिए।
देखिए ये भी मैंने तेईस साल से शुरू किया है और इसको 32 इयर्स तक का किया है, 32 प्लस यानी 33 प्लस ईयर्स तक के लिए किया है। देखिए बहुत से comment इस टाइप के आते हैं कि 23 साल से पहले क्या, देखिए कोई भी अगर सूबेदार है, सूबेदार मेजर है, तो ऐसा तो नहीं है सर्विस में आते ही सूबेदार मेजर बन गया होगा वो। तो देखिए उसकी कंडीशंस हैं, इसलिए ये सब चीज़ें दी जाती हैं। तो ये देखिए ओल्ड पेंशन है, ओल्ड पेंशन मतलब जो OROP 1 था उसमें 2.57 का मल्टीप्लाई फैक्टर करके ये पेंशन जो है निकाली गई है। न्यू पेंशन की बात अगर हम करते हैं तो देखिए तेईस साल से लेके साढ़े तेईस तक के बीच में तो अट्ठाईस हज़ार छः सौ है आपका। अगर आपकी ट्वेंटी फोर ईयर सर्विस है तो उनतीस हज़ार, और यहाँ पे देखिए तीस हज़ार सात सौ जो है आपका, एक यहाँ पे केवल साढ़े सत्ताईस साल तक तीस हज़ार सात सौ है, और अगर आपकी अट्ठाईस साल सर्विस है तो यहाँ पर तीस हज़ार सात सौ पिछहत्तर रुपये हैं, यानी पिछहत्तर रुपये यहाँ पर बढ़ाए गए हैं। साढ़े अट्ठाईस, उनतीस, साढ़े उनतीस तक देखेंगे तो इकतीस हज़ार दो सौ पचास, तीस साल में इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस, साढ़े तीस साल में भी सेम, इकतीस साल में इकतीस हज़ार सात सौ पच्चीस, और वहीं अगर आपकी इकतीस पॉइंट पाँच या उससे ऊपर कोई भी है तो देखिए यहाँ पर तैंतीस हज़ार चार सौ रुपये जो है वो आपकी पेंशन फिक्स की गई है। तो देखिए ये वो लेटेस्ट है जो आपकी, अगर आप इससे ज़्यादा ड्रॉ कर रहे हैं तो ज़्यादा ड्रॉ करते रहेंगे, लेकिन अगर आपकी इससे कम थी पहले तो देखिए अब आपकी जो लेटेस्ट पेंशन है वो ये बन गई है OROP2 के आधार पर। देखिए आप अपना पी पी ओ ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि उसमें बहुत सारी ऐसी गड़बड़ियाँ हो सकती हैं जो इनिशियली आपको पता चले, उनको सुधारा जा सकता है। तो इसलिए अगर कोई भी इस टाइप की प्रॉब्लम आप फेस करते हैं तो देखिए आप अपना ग्रीवेंसेस ज़रूर डालें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।